Assalamualaikum, Welcome back to my channel So, आज का माँ टॉपिक है Axillary Vane and Musculocutaneous Nerve ये दुनों हम आज डिसकस करेंगे Axillary Vane बहुत चोटा है So, axillary Vane actually क्या होती है हमारे पस axillary artery होती है इसी तरह axillary Vane भी होती है ये continuation होती है किसकी continuation होती है? Of the basalic vein जब हम dorsal venus arch पढ़ेंगे Dorcum of the hand पे जो है Dorcum of the hand पे जो है Dorcum of the hand पे जो है उसी से basalic vein arise होती है और एकसिफेलिक vein होती है तो हम उसे डिसकस करेंगे जब हम उने पढ़ेंगे तो आप फिलार इतना याद रखिए कि axillary vein continuation होती है कि इसकी basalic vein की और अगर देखें लाय करता कहां पे हैं लायस फिर अंदि मीडियल साइड अप्टी जो मारी एक्जेलल आट्री जा रहे हो थी उसके मीडियल साइड पर जा रहे होती है at the outer border of first rib यह क्या हो जागी it becomes subclavin when means a subclavin when change हो जाएगी हमारी axillary artery पहले से बिज़लेक वेन होती है फिर axillary vein as a जेकर भेह से और ता मिझाई कंईयूनीड़ा इला हिको का भेह स सभतत के मेंहें गॉइ आपस में surgery आपस है कि यह सिंपर से कि एंधर है कि यह हमारे पास किया है एक्षूलरी आर्ट्री है उसके मीडियल साइट पर है एक्षूलरी पास कि बताया है प्लाई इतने अधर करें अचाहत इस सबुर्बोहे करेंगी आउडल опас करेणी अधर Web medial to the, क्या होगी? देखे, medial side पे, यह लेटरल साइड होती है, यह medial side, so axillary artery के, यह मेडियल साइड पे, यह मरा होगी, अब आते है, musculocutaneous nerve पे, musculocutaneous nerve, यह क्या होता है? सप्लाइ करती है, muscle of the front of arm, जो front of arm है, हमारे arm पे, जो muscles होते है, उनको सप्लाइ करती है, and skin of lateral side of the forearm, जो हमारे forearm में आएगी, यह, आम है, हमारे front वाले muscles हों के उनको सप्लाइ करेगी, और skin को सप्लाइ करेगी, किसके forearm के skin को सप्लाइ करेगी, और वो भी lateral side वाले skin को, एक lateral side होता है, medial side, lateral side, means away from, यह वाले, देखे दे रहे ना, आपको, यह वाले, यह lateral side होता है, so, यह क्या करेगी, lateral side of the forearm को सप्लाइ करेगी, अब आते हैं, root value, यह, आपको मैंने brachial plexus पढ़ा रहा है, वहां पे आप देख लें, so, इनकी root value होती है, काउन से root value से निकलते हैं, ventral rami of, हमारी spinal nerve होती है, वो ventral rami और dorsal rami में डिवाइड हो जाती है, so, यह जो है, ventral rami of cervical 5, cervical 6, cervical 7, segments of the spinal cord, जब आप secondary में आएंगे, spinal cord को जब डीटेल में पढ़ेंगे, तो वहां पे, spinal cord में किया होते हैं, segments होते हैं, spinal means के segments होते हैं, so, यह कौन से root value से राइज होगी, ventral rami of, C5, C6, C7, segments of spinal cord, एक यह root value आपको याद रखनी है, कभी पूछ लेते हैं, वाइवाव अगरा में, so, अब आप देखते हैं, branch of, यह branch of किसकी है, lateral cord of the brachial plexus, मैंने आपको brachial plexus पढ़ा है, वहाँ पे lateral cord है, यह वहीं से निकलती है, यह branch of lateral cord की है, ठीक है, और brachial plexus लाइज कहां करती है, lateral to axillary artery हमारे, means के axillary artery है, उसके lateral side पर पड़ी होती है, and upper part of the brachial artery, so, यह हमारे क्या होती है, lateral होती है, axillary artery के, and upper part of the brachial artery होती है, कि को ग्राइकोnos प्रम seventeen को करती है, को इसको को सफिली को को ग्राइको प्राइक 종ा के और करे के युऑ एंपर पियरस करोगी, करे कि भृह कि अगरा करेंज को जो कि जाके लाए करेंगी कहां पर था Спाम के जआए घर्मान में में comparison मेंसे मड़ério के दर्मयान में लाएकर अनको पीर्स करके पहले से सप्लाइ करके दर्मयान जा के लाएकर जाके और अगर यह ऐर अगर यह और इसके आप अगर पर यह में फिर यहां पे जो है ब्रेक लौici किसINE की दोनal करने मिया के दर मियां में लाएकर यह ब Михाइन बरेखिया लिस्टीक है अब आता है फॉराम में क्या poram में क्या हो Greg क्या चेंज हो जाएगी, means cutaneous बन जाएगी, becomes cutaneous by piercing the deep fascia, deep fascia को pierce करके, यह किस में change हो जाएगी, deep, cutaneous में, the nerve is called, और जब यह pierce करके deep fascia में cutaneous बन जाएगी, तो उसे बोलेंगे, lateral cutaneous nerve of the forearm, अब lateral cutaneous nerve of the forearm क्यों कह रहे हैं, क्योंकि, यह हमारे lateral side पे supply करती है, forearm के, और वो भी skin क इसलिए cutaneous बोल रहे हैं, और lateral side पे supply करते हैं, इसलिए lateral cutaneous nerve of the forearm में यह change हो जाएगी, हमारी musculocutaneous nerve जब forearm में आजाएगी, और supply करेगी, किस को skin of the lateral side of forearm को, बहुत, on the front and back, lateral side है ना, उसके front पे भी, यह देखे, front पे भी supply करेगी, and यहां जो है, back side पे भी, अब ब्रांचिस क हैं, क्रेको ब्रेकियाले सा, long head of the bicep break है, यह muscular branch है, means कि muscles को supply कर रहे है, क्रेको ब्रेकियाले से, long head of the bicep break है, short head of the bicep break है, and ब्रेकियाले से, जब बोन पढ़ेंगे, आप बहां पे अटेजमिंट और insertion जो भी होती है, original insertion आप साहरे पढ़ेंगे, बोन में, और cutaneous branch देग किसको, elbow joint को, so, इसे अब हम diagram के तुरू discuss करते हैं, so, यह आप देखें, यह हमारे पास nerve है, musculokitonis, अब lateral cord से arise हो रही है, ठीक है, उसकी branch होती है, C5, root value है, C5, C6 and C7 से, फिर उसके बास apply कर रहे है, आप diagram में देखते जाए, क्रेको ब्रेकियाले से, ठीक है, और इसके बा और inter muscular septum, means muscles के दर्मियान अब लाए करें, between कौन से muscles है हमारे, bicep, bicep break है है, और एक ब्रेकियाले से, उनके दर्मियान में यह लाए करेगी, फिर पिर्स करके deep fascia को फिर से आजाएगी हमारे forearm में, forearm में जो है, means cutaneous बन जाएगी, जिसे हम कहेंगे lateral cutaneous nerve of the forearm, और front पे भी supply कर इसे यह, यह branches दे रही है, anterior side पे भी forearm के, और posterior side पे भी, means anterior aspect and posterior aspect of the forearm पे, branches दे रही है, वो भी lateral side पे, not medial, so यह हमारा था, आज का muscular cutaneous nerve और axillary vein, I hope आपको समझ आया और ना समझ आया, question कर सकते हैं, अपना ख्याल रखिए, Allah आफिस, मिलेंगे next lecture में,